दोस्तों क्या आपको पता है? उश जो होता है वो दोगुना मुहिला की तगुना में छूट बोलते हैं ये भी नहीं जानते हों कि फीमेल के चपल जादा ख़़ते हैं यानि इसमें से भी 40% जूते वो पहनते भी नहीं है एक लड़कों के चैलेंजिस पहुँच जादा पसंद होती है फिली इमेजिंग चलिये जानते हैं कुछ साइकलोजी फैक्स लड़कों और लड़कियों के बारे में लड़कियों को गंदी बाती करने में उतना मजा नहीं आता जितना की लड़के करते हैं कि तुलुना में लड़कियां सभाव से चारदा बाते करने वाली होती हैं जब एक लड़की कहती है कि वो उदास है लेकिन वो रो नहीं रही है इसका मतलब है कि वो दिल में रो रही है तादी आप एक लड़की को पसंद नहीं करते हो जो आपको पसंद करते हैं तो उससे प्यार से समझाए जब कोई लड़का बास्ता में कुछ हाबू कहता है तो लड़किया उसे हमेशा याद रखती है जब आप कुछ गलत करते हैं और लड़की आपको अंदिखा करती है तो उस समय लड़की को अपना गुस्ता शांत करने के लिए कुछ समय देना सबसे लड़किया अपनी भवनाओं को नियंचित करना चांती है लड़कियों को लड़कों से अपना नाम सुनना पसंद है अगर कोई लड़की किसी लड़के से प्यार करती है तो वो लड़का हमेशा हर दिन उसके दिमाग में रहता है लड़कियों को बहुत पसंद आता है किएसे बति गिया दें कोई लरका किसी लरकी के साथ अकसर फ्लर्ट करता है तो लरकी सोचने लगती है कि लरका उससे पसंद करता है कि न इसलिए अगर आप किसी लरकी को सिब एक multiplier की ह्रूप में मांते हैं तो आप अपनी मुस्कुराहत पर ध्यान दें जब कोई लर्की आपके लिए खाना बनाती है तो इसका मतलब आप उसके लिए बहुत माइने रखते हैं अधी आप किसी लर्की को अशिकर करते हैं और वो आपको ढालना शुरू कर देती हैं तो उसे कुछ समय के लिए अकला छोड़ते और अगर अभी भी उसे एक दोस के रुप में मांते हैं तो उससे बाते बाते करें लर्कियों को वो क्या महसूस कर रही है उसके बारे में बात करने में मज़ा आता है लर्कियां असानी से शर्मीनदा हो जाती हैं भले ही लोगों को पता ना हो की आखिर उनसे हुआ क्या हुआ था अगर आपको कोई लर्की पसंद है तो पहले उसके साथ दोस्ति करनी के कोशिश करे उसे आपको जानने दे लर्कियों को स्पेशा मैसूस करना पसंद है भले ही वे इसे दिखाए ना लर्की को किसी लर्के से प्यार हो जाने के बाद उसे आश्र होता है कि उसने उसे पहले कभी क्यों नहीं देखा तो यह अमाजिन तत्र है और साइकोलोजिकल फैक्ट आपको कैसा लगा तो जोरी कॉमेंस बोक्स में कॉमेंस करके बताएगा